नमस्कार मैं उन्राग आप देख रहे हैं मेरे साथ बेबाग बात आज इस्टूडियो में हमारे साथ में है नियाज जहमत खान साथ आप आई एस अफसर हैं लेकिन आपकी ख्याती एक लेशक के रूप में ब्रहामनों को लेकर आपने जो अनुसंधान किया उसकी बहुत चर पोला सीओई साथ साथ है कि मियाद एमध खान एक य'reमान के उस्ट CC चाहिए तो मेरे सिघू हैं प्रेग आपको निसा मोन मत बंप चैढ़िये और लिखि हैं मुझे लगा कि एक ब्रहमर्ण कम्यूटी का जो इतिहास वाई तिहास साल का था बहुत ही गोरोसाली था बड़े बड़े चीवमेंट और पीछे घूम करके आप देखें तो यह कहा जाए कि ब्रहमर्ण को माइनस करके इंडिया को देखा जाए पराचिन भायात को मुझे लगता है कोई कहानी नहीं बंती जब इसके अंदर चानक महान चानक महान ब्रहमर चानक जी उनकी लाइब देखी देदिशी जी के बारे में पढ़ा आइसे कितने राइटर बड़े-बड़े-बड़े-बड़े फिलोसफर बड़े-बड़े संत्रिसी मुनी तो मुझे बहुत ही बड़ा रहा है उसकी पहचान मिटनी नहीं चाहिए वर्तमान समय के अंदर भी पहचान उसकी बनी रहने चाहिए और आने वाले समय में बनी रहनी चाहिए तो इसी उद्देश को लिकर मैंने ब्रहाम बिन ग्रेट लिखा है मुझे पता था चुकि मैं नॉन मुस्ल यह ष्कार करना नहीं चाहते जा सबसकर से मुझे बहुत हैं को यह हैां कि क्रिस्चन कंदर कर आया यही फिर्व करद करा यह मुसलमान बन गए मैं आप बैठ या कर दोनों कर दिदया जाती है को को बता नहीं पाए है क्युक्क्कि हम सब एक ही हैं अलग अलग बच्छा हम इसलिए क्या सब हम सब भारती एक ही है से हम जीन से मारा है हमारे अलग अलग है आप कि बड़ी साफगोई से सच बूल जाते हैं इसी से लोगों को दिक्कत हो जाती है देखिए जब आप चिंतन नहीं करते हैं और जब तक आप चीजों को पढ़ेंगे नहीं गहराई से सोचे हम अपने एक होती है तो भारत क्यों चीजों को जो मैं कहता हूं लोग क्या समझते हैं सोचे नहीं करते सिधर रेक्षान बड़ी अशाषा ने पादा है सच बोलना पाथैं ? ना तो अभी आप नहीं सत्थ तो बोलना ही मुझे लगता है कि जब जब बोलना बंद कर देंग इसमें सत्त कहीं से भिए यह से सत्त विए तो आना चाहिए सथ का मौत भी रहना चाहिए और समाज को निकल कर सको करना ऐसको इसको बिना बंद कर लेगा तो सब हम क्या जूट की दुनिया में टायरते रहेंगे इसले को अभी ना गरेट लेखक लिखता है बहुत साहत के साहत मुझे लगता है कि यह साह से भी उपर की बात है दो सहा से इस परिगा लिए नहीं है अगर मैं लिखता हूं ब्रहामिन अग्रेट तो कोई हिंदू भाई यह अगली फ्रक्ता मुहम्मद अग्रेट किसी दोकर नहीं है कोई अगर लिखे तो भी लिख सकता है इस राइटर मैंने ब्रहामिन दुन्या उजूर लग रहा होगा तो मुझे लगता है कि इस वर की बहुत बड़ी किरपा है मेरे उपर यह उपर वाले ने यह आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं किस तरह किताब कभी लिखी कई हुए हंदुस्तान में कि एक अल्फंक है क्या मुस् मुझे लगता है कि नहीं मेरा फर्ज बनता है कि बहुत लिए मैस चीज को लेकर क्या रहा है प्राचिन काल में आज भी उसका महत उत्ता है लेकि लोग भुलाएं ना और फिर सितिहास की और लोग टर नो उनको देखें कि हैं कि हमारे पास कैसा बहुमूल एक संपत्ती ब् मेरा ऐसा परसन मानना है कि उनके अंतर वो ब्रेंड पोटेंशियल है वो मानसिक चंता है कि जो देश के लिए बहुत बड़ा ब्रहमन एक एक सिद्ध हो सकता है आपने ब्रहमन के लिए लिखा आप खांसाब मुसलमानों में भी किसी विशे पैसा लिख सकते हैं ने क्यों अपने लिखूगा मैं तलाक तलाक मेरे याच्यु के किताब मुसलिम पर लिखा है नहीं विवाद नहीं बता रहा हूँ आपने अपने देश में क्या है कि वशयद आपकी पहली किताब र्सन के नाम से आए थी बाद में तलाक तलाक में कर्भाट हूई हूँ हाँ तो जब आप सत्को सुकार नहीं करते हैं और सच को सच मानने से इंकार कर देते हैं तो विवाद की इस्तिती उत्पन हो जाती है के तो बिचार लेका नहीं पाएगा एंगा। जब भी विचार आएगा आपको जो पढ़ता लिखता अध्यान करता हो चीजों का जागरूख होगा चिनतन करता हो जी वह चिछलने कियागा में कहां से पच्छा करें कुछ चिलने का ने की पहले का भेकती ही बोलेगा। जब पहली किताब जब देखी उसका रिस्पॉंस आया उसके बाद एक सिल्सिला चलपा लगबग साथ किताबें अब तक आ चुकी है किताबें लगबग जो देखने में हैं इस अभी बाद लेंगों ने किताब लिखने के पहले क्या मन में रहता है कि ये विशय आगया तलाक वाला मसला आगया अब रहम मना आगया या आपको तमाम दर्शक आश्चरम सीरिज देख रहे होंगे उसकी जो मूल कता है वो मियाद किताब की 2014 में लिखना सुरू किया था और वेफ फिरीज तो 2020-2021 में आई थी पांचे साल बाद आई थी तो मेरे दिमाग में देखिए ओ आडिया जो आचुका था आज से साथ साल पहले वही वेफ फिरीज हिंदुस्तान का सबसे सुपर पहले पकड़ लिखना चाहिए था बाद में जनता ने उसको स्विकार किया आप में जब दिखा तो कहीं ऐसा आपको लगा था या इसा कोई घटना करम सामने आए बिल्कुल राइटर मुझे लगता है कि कुछ जूट लिखता है तो अगर आप कोई चीज लिखे हैं लोग पूछते ब्रामार गेट के में पर तरक उसका लॉजिक है मतीन घंटे तक आपको लॉजिक समझा सकता हूं चीजों का तो जब भी कोई चीज लिखी जाती है ना राइटर उसके पीछे सॉलिड इस्तम में खड़ा करता आश्रम की बात करेंगे आश्रम को लेके आप अदा की ज़ीर्गार आश्रम का लॉजिक देना चाहिए था वो डिर्क्टर होगता चाहिए थी यह तो कॉ्पी राइट को भाइलेशन होता है राइटर को केडिट देना पढ़ता है और से आपने कामर्सिली बिजनिस किया है तो उसके आंदानी भी वी उसको हुई है तो कही नि यह राइटर के नाम पे बनती फिल्म तो फाइनसी लॉस भी हुआ उसका तो कॉपी राइट के अंदर तो सारी चीजे हैं के अंदर अब चुकि यह जूडिसियल पॉर्फिजर है अब को पृतिवादी बना है आपने सबी है राइटर है डारेक्टर है पोड्यूसर है सबी ल कि जो साथों किताबे हैं वैसे तो किसी राइटर से पूछना कि कौन सी आपको ज्यादा पसंद आई या जिसमें आप ज्यादा डूप के लिखे हर राइटर हर किताब में उती ही शिद्दत के साथ जोड़ जाता है तब इस पारता है लेकिन आपको लगा कि बेस्ट सेलर क वालो कोईलो का बहुत सुपर है जो कि कोई दुनिया में तहल का बचाए दस बार साथ किसमें पूछे नीथा कि कहा है इसलिए किताबे बहुत बिग गई है तो ओ कोई क्राइटरिया है बुक के कंटेंट का या उसे क्वालिटी कि मैं कदाफी नी मानता हूं कई बार पर कहूं तो सभी किताबों मैं इसको नंबर एक पर रखूँगा इसलिए कि एक ऐफी चीज में लेकर आया हूं जो किसी सुनना नहीं तक हुई तक और जब चीजे आप उसके पढ़ना सुरू करेंगे तो बोलेंगे तो हमने किस भी सोचा है नहीं नहीं चीजे बताई जा करके ब्रामारन अपने धर्मosition पर वें फोचेंगे के तो बड़ी खुषी की बाहत पूरे हिंदुस्तान से मेरे पदो बाएं सौथ इंदिया से आ रहा है विचाराओ घंग से नेजीम नहीं बोल पाते साउत के लोग तो फोन कर रहे हैं हरियाना से आ रहा है कास्मीर से आ रहा है बिहार से लगनौ से बड़े खुसी होती जोची मैं लेकर आयों कम-कम एक अटेंशन ट्रौ किया लोगों कम है क्योंकि अभी अंग्रेजीम नावल है यह मई में हिंदी भी आ रहा है तो मुझे लगता है जभी लोग पढ़ेंगे तो मुझे अप्रिसेशन तो मिलेगा कि भाई जोची मैं लिखा नई शीर लेकर करके आया हमें समाज के लिए तो मुझे बहुत कंटेंट है और सभी किजाबों मुझे लगता है कि यह मेरा बे अच्छा मस्ती और मुझशे कौन कहता है Paneeri सीधा साधा होता है यह ना तो सीधा है ना साधा चठपटा है नया Milkt Magic Healthy «Cube Bites Spice-Infused Paneer खाओ कभी भी कहीं भी Milkt Magic Healthy Cube Bites Paneer पे अप-मस्ती चड़ गया प्रिक के बाद आपका स्वागाति आप देख रहे हैं बेबाग बात मेरे साथ इस समय लेखक अधिकारी नियाज जी राज प्रशाचनिक सीवा उसके बाद भारती प्रशाचनिक सीवा दोनों का काम लगभग एकसा होता है कुछ कामों का दायरा बढ़ जाता है और एक लेख कि अगर मेरे दिल सच्चा पूछे तो ठीक मैं परसासिंग अपसार हूँ एक अच्छी सेवा देश की सबसे वड़ी सेवा है भातिपसाई सेवा लेकिन जो मुझे खुसी अपने क्रियेशन से मिलता है जो किताब लेकर आता हूं तो मुझे लगता है कि ये मेरे लिए तो ये सबस्किन जो सही चीड़ की मेरी है जो चाहे जो मेरे तो आईजा अधिकारी मेरे को वह पईवाच चलाने का एक साधान है जोस्यबशाटी चूर्पर प्रशासिंग सेवाओं में जाना है ग्याति आप उत्रप्रदेश से आप निकले छटे ज़ने पहुंचे और मद्द प्रदेश में आफतर हैं पूरी मेरी महताव कांचा थी बिना महताव कांचा नहीं मैं डिप्टी क्रेटर बनना चाहता था पीली बत्ती गाड़े इम भूमना चाहता था मेरे ड्रीम था पजेसी था उसके लिए दिंदाथ हम अध्यन करते थे व कोई पूचता अब क्या हो तो मैं इसको टालने कोशिश करता हूँ क्योंकि मेरी आइटिटी मैं उसको क्योंकि रोजी रोटी का साधाना इसको लेकर एक अंदे पे घूमने वाले चीज नहीं है पर बिंग आइजा राइटर जो रिकरनिस्न समाज और मुझे खुसी होती कि ल कर दो भी किया है जब जब मुझे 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 खुब किया मुझे लगता आप लोग 15-20 साल से मुझे देखते आ रहे हैं जो मैं करके आया कोई नहीं कर पाया तो में नाम पर ढ़र साइर रिकार्ड बने हुए है वहाँ पर लेकिन मैं रिकार्ड हो बीस सालों से है नियाज भई से और बहुत कम ऐसा देखने को उता है कि लोग इसको सुखार है कि सरकार हमको काम करने की तंखा जा रही है और हम उसके आवज में काम कर रहे है कि किसी पहसान नहीं चार रहा है कि जो मठा दीज बनके बैठ जाती हैं और किसी से कोई वास्ता नहीं रखते हैं और मुझे रखता है कि जब विख्ती संवेदर शील होता है तो बहले ही वो लेखा हो या प्रशास्नी का लिखा रही है दोनों जगे वो अपने घंडे गालता है ऐसे ही मियाद भाई है बात ब यह सीम मेरे से लेबर थी था चानक पे तो चानक का जो गहरा परवाव मेरे मन मस्तिस में में बहुत गहरा रहा है खासके उनकी साथगी और देश का प्रेम इतना प्रेम था उनके अंदर कि उन्होंने धनानन को भरे दर्बार में उसको पस से ठेकने का बचन ले लिया जब कि जो निस्वार्थ भ्याव से कोई मौने कीजिस का मौने इमांदार देश भक्त सक्चा जिनका सिल्फ रिस्पेक्ट जिनका आस्मान पर बैठा था महान आथर महान राइटर थे महान विचारत थे महान दारसने के महां आर्थ बिशेशा का महां इस्ट्रेजिस्ट महान व सब्सक्राइब कर दोबारा जनम नहीं लेगा और यह बहुत बड़ा की ऐसा बैक्ति एक ही बार आता है जो चाड़क अंतिम में आए थे मैंने जून्यर कोटिल नाम भी दिया था कि कउगकों चालक के समान में में नाम भी कोटिल लेदू तो कही नगे यह जीवन पर बहुत ही जवर्धत परवाव रखने वाले करेक्टर हैं कोटिल जी इसमें आपने तमम तमाम प्रमणों की मिश्चा की आपने दरतीं जी का शिक जब मैं रिसर्च कर रहा था मैंने कुछ ब्रहमार जो मेरे करमचाहरी थे मैंने बुला कि उनका आईक्यू टेस्स करने कुछिश की तुम बता जरा तो जब कोई बता नहीं पाई मैंने का चलो मैं एवरेज ब्रहमार फेस्ट आगे निकल गया हूं मैं जानकारी के बारे में तो मैं भी टेस्ट भी किया करता था चीजों को इसके अलाव कुछ नई चीजों मैं अद्धिन करता था मैं बीचित में इंटर्व्यू लिया करता था लोगों को देखो यह क्या सोचते उसके बारे में आप देखिए वेद इतना बड़ा ग्रंथा है क्योंकि मैंने तो वे अधिन रादा कि लारे सबस्वलूफर वेदों के अंदर दिया गया है वेद किसने दिया ब्रहमर रिसी मुनित है सुरूती किला थे यह एक दूसरे बताते गए आगे बढ़ते गए वेद मुनिब्यास ने कंपाइल किया जाकर कि महा सागर वेद तो महा सागर है एक वेद क अगर मौडर्न टाइम में देखे जाएं तो कितने बड़े अब्रहमर लेने जो कि टुपु सुल्तान का पूरा जो है उनके सासान को टुपु पुल्तान ही अपरतेश भी चलाय करते थे बहुत बड़े डवाइजर रहे हैं तो आप हर यूग में ले लिजिए लेकिन दु है यहोदी जाएस नहीं है तो बराबर देखे सौझे हैं तो बराबरदू चैनлिग में तब मारा कि टूस्त बड़ा करेंगे सब्सकता हैं बहुत बड़ी चती हमको उठानी पड़ रही है कि इसी बराबरिक सोचकान हम जो बड़ा हमारा टैलेंट है सब देश छोड़के जा रहा ब्रेंड ड्रेन हो रहा चारो तरफ तो तो मेरा है कि हमारा सब देशवासियों मैं तो मुस्लिम हुझा कि मेरे से पिच्छन की असली म परती रिस्पेक्ट हम करें उनको जितना उसर मिल सा कि हम देने कोशिज करें उनके ब्रेन का राष्ट की निर्मार में फिर से प्रयोक करें अपमानित करना पूरी तरह से बंद कर दें क्योंकि अगर यहुदी को ले लें 50-50-60-60 लाक के पूरे दुनिया में चाहे हुए प अब से बड़ी चीज़ में ने देखिए कि काउन्फिटेंस सुन हो रहा ब्राम्मार का विचारे वह भी अपने उको मान लें कि हम भी ब्रावार हैं जबकि कहीं ने कहीं किताब इसलिए लिखी गए कि इनको चुछे को जिसको राजाये फिर जगाया जाया फिर सुन को इह साथ दिला जाए कि आप एक्स्टा उडनरी हो आपकी किताब की पूरे देश में चर्चा इसलिए और अगर ब्राहमान सो रहे हैं तो जाग जाए आपका जो आवान है लोगों से भी आपका निवेदान ने इनको उच्छे सम्मान दें वो भी ठीक हैं लेकिन जो देश के जाना है कि मैं तो कोई पॉलिटिकल लीडर नहीं हुआ राइटर हूँ नहीं तो पॉलिटिकल बैयान देता हूँ और कई मेडिया वाले मुझे घंसिट्बन पॉलिटिकल इसू पर मेरा बात क्यों टैलेंट पहें ब्रहामबर के ब्रहामबर एक हीरा है उसकी पहिचान करो आप आप नंबर में दिक्कत क्या होगा है पांच है पर फिर्ट है साड़े साथ-ाथ करोर की आबादी है बिचारे असलिया फंकिक तो ब्रहामबर आच के डेट आए दारसनिक आए हमारे बड़े-बड़े संकराचार जी हैं मंदिर में पूजा करने इनको बड़ा-बड़ा सम्मान दे हमें को विचारे तिन्हासे आपकी संस्किर्ति को कंदे पर ढो रहें ये बचा रहें आपके महान कल्चर को बचा कर ब्रहामबर रखे हुए है तो म हमारे बड़े से बन में आगे रहो तो इसको पॉलिटिका अंकर संच लेना चीजिस सब हर वर्क के लोगों को बिलकर ब्रहामबर को सम्मान तो कम सकम करना चाहिए जहां तक मेरा पासन रूपिनियन है मुझे रखता है कि आपकी किताब जो है वो चमतकारिक साबित हो जैसा सर के नाते भी आती होंगी और लेखक के नाते भी आपको कई वाज द्रविश करती होंगी प्रेजर्वेशन का इस्व है जात पात हमारे बहुत ज्यादा है हम जिस समानता की बात करते हैं वो कभी आने पाती समाजबात की बात करते हैं कि एक समानता की बात करते हैं कि एक स तो अंदर सोचल स्ट्ट्रक्चर रहा है वान बिवस्ता तो दुन्या के पहला कारिभाजन था जहां पर चार बनाए जान नफ़त की भावना नहीं था कोई नफ़त नहीं दी नकुछ ने बड़े अच्छ देश से था तो मैं तो कहता को वान बिवस्ता एक सांदार समझ लिया था कि समाज कैसे बनाया जाए तो मुझे लगता है कि समय के साथ साथ जब हमने पास्चार कल्चर में बहुतिक वाद में आए बग्यानिक सोच हमारी आ गई तो हर चीज़ को हमने कॉसेंड एफिक त्योरी पर कसना सुरू कर दिया तो सब पतन सुरू होगे अगर ह संस्कृति पगर रहते धर्म को लेकर कर चलते बहुतिक वाद के मुझे थोगा दूर रहते जिसे आप भूटान होगे लिए कल्चर उनके लिए सब कुछ होता है देश में नौर्थ कोरिया चल जाए कल्चर बहुत हो उनका तब हमने बहुतिक वाद की मार इसके अलावा अ सब्सक्राइब करें तो लोग नमाज पढ़ें लोग अपने ड्रेस कोड में रहें जोएंट फैमिली सिस्टम रहें धर्म परती लोगों में आस्था रहें बहुतिक वाद से हम दूरी बनाएं पेड़ों की पूजा करें नदियों का सम्मान करें फिर से में अच्छा महान भारत बना सकते हैं पर सबसे बड़ा जो चैलेंज हम लोगों के सामने बहुतिक वाद है और बग्यानिक सोच है यह दो सबसे जाने दुस्मन भारत कल्चर के लिए है बहुत ही खतरनाक है लेकि मुझे उमीद है कि देखिए जो टैलेंटेट कमटी रही तिहास के अंदर आ तो यकीन है और नहीं होगा तो यह किताब आई चुकी बजार के अंदर जिसके अंदर जो लोग पढ़ करके तो कुछ नब तुमार दसन लेंगे कुछ तो कॉंफिडेंस पैदा होगा लेकिन मेरा मानना है कि देश की संस्किर्टी कल्चर से बड़ा कुछ नहीं होता कुछ चाहिता है और ग्रेट राइटर है मैं तो कांगा ग्रेट नियाज अहमत खान सार आपने स्टूडियो में आके वक्त दिया आपका बहुत बहुत आभार और मैं लोगों से लिवेदन करूँगा कि एक बार इस पुस्तक को अंग्रेजी में और निकट बहुश में हिंदी मे आपके लिए उपलब योगे से पढ़ें और लगता है कि ब्रहमन गर्व करने रायक हैं तो आप भी गर्व कीजे नियाज जी की निजरिये से इस ब्रहमन फुमदाय को समय दी की कोशिच कीजे और जैसा नियाज जी को लगता है कि ये देश की धरोड़ हर और देश की उन् लाकात होगी तब तक आप देखते लिए दखनी उस नमस्कार